जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का teachers adda 247 पर। मेरा नाम है नीरज यादव और मैं आपको तैयारी कराता हूँ। मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक्स और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। किसके रिगार्डिंग? DSSSB के रिगार्डिंग, जिसमें आप एनटीटी की तैयारी कर रहे हैं, असिस्टेंट नर्सरी टीचर, जिसके लिए 1500 वैकेंसी के लिए आपने जस्ट अभी अभी फॉर्म भरा है और दो महीने बाद आपका एग्जाम होने वाला है। ठीक है, good evening, good evening, good evening. I hope आप सभी लोग अच्छे हैं। अभी सिर्फ मैं एक मिनट के लिए कमेंट लूँगा, उसके बाद फिर मैं आपके क्वेश्चंस पर आऊँगा। हम लोगों ने शायद सिक्सटी क्वेश्चंस कर लिए थे। और सभी को गुड इवनिंग। घनी गम्मा, मनीषा जी, सब ठीक है? All well, all good? Audio video सब क्लियर है? आवाज़ सब ठीक है ना? ओके, शुरू कर रहा हूँ मैं। क्वेश्चन नंबर जहाँ से मैंने लास्ट बात की थी अपनी, मैंने लास्ट क्लास में आपको ये बता दिया था कि informative tools, constructive tools, communicative tools, ये सब मैंने बता दिए थे आपको और I hope कि आपने रिवाइज कर लिए होंगे। अब इससे आगे चलते हैं। ठीक है, ये कोड है जो आप यूज कर सकते हैं। जी, क्या बोल रहा है क्वेश्चन? ग्रुपिंग स्टूडेंट, शायद ये वाला क्वेश्चन भी हमने कर लिया था, मुझे जहां तक याद आ रहा है ना। सिक्सटी में जब जब मैंने बताया था कि होमोजीनियस ग्रुप होते हैं, हेट्रोजीनियस ग्रुप होते हैं ना, तो क्या आंसर है इसका? क्या आंसर बताया था मैंने इसका? केवल एक आंसर होगा इसका, मैंने बताया था ओनली वन आंसर बताया था, बिल्कुल ठीक है। सेकंड वाले में क्या गलती है? After effect only the performance and the progress of the brighter student. जी नहीं, ऐसा नहीं होता है, हर चीज को हैम्पर करती हैं चीजें। Sixty one, which of the following subjects are included in the present social science curriculum of CBSE for upper primary schools? बात हो रही है सरकार यहाँ पे एसएसटी पेडागोजी की। किसकी क्लास हो रही है? एसएसटी पेडागोजी की बात हो रही है यहाँ पर। तो क्या बोलना चाह रहा है ये? हिस्ट्री ज्योग्राफी जब आप पढ़ाओगे तो आप किस तरीके से पढ़ाएंगे? निम्न में से कौन सा विषय उच्च प्राथमिक स्तर मतलब सिक्स, सेवन और एट्थ क्लास के लिए विद्यालय स्तर के लिए सीबीएसई, फुल फॉर्म इसकी आपको पता होनी चाहिए, central board of secondary education, शाबाश, के वर्तमान सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम में शामिल हुए इतिहास, भूगोल या बताएं। इकसठ का आंसर बताएं। हर क्वेश्चन के लिए आपको दस सेकंड मिलेंगे जी। कितने सेकंड मिलेंगे? टेन सेकंड। बिल्कुल सही है, सारी बातें सही है। हिस्ट्री भी पढ़ाते हो आप, ज्योग्राफी भी पढ़ाते हो और सोशल एंड पॉलिटिकल साइंस भी पढ़ाते हो, तो बी ऑप्शन आपका सही है, बी ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन पढ़िए और आंसर बताइए।
Dash is a non communicable disease, heart stroke, cough, mumps, measles या क्या? इसमें से क्या है? एक मतलब एक ऐसा रोग नहीं है जो फैलता है। 62 बहुत सिंपल है इसका तो आंसर। 60 क्या है? ये भी कॉन्टेजियस है, कम्युनिकेशन कम्युनिकेबल है, ये भी कम्युनिकेबल। हार्ट स्ट्रोक ऐसा फैलता नहीं है, ये ऑप्शन सही है। अब आप एक चीज नोटिस करना, अब मैं अब जैसे आप क्वेश्चन करोगे ना तो अब आप एक चीज नोटिस करना कि जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे क्वेश्चंस इजी हो जाएंगे। और ऐसा क्यों है आप बता सकते हो? ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं कई बार सुनता हूँ स्टूडेंट से कि सर हम पेपर तो कर पा रहे थे बट पेपर टाइम में नहीं कर पा रहे थे, तो जिसकी वजह से लास्ट के 20 क्वेश्चन, 18 क्वेश्चन, 12 क्वेश्चन हमारे रह गए और बाद में देखा हमें वो क्वेश्चन आते थे। तो इसका मतलब क्या है, आपकी प्रैक्टिस कम थी, आपने स्टार्टिंग के 60-70 क्वेश्चंस में ज़्यादा टाइम कर लिया तो आपको पता ही नहीं चला। एक क्वेश्चन को आपको 30 सेकंड में करना ही करना है, हो रहा है तो ठीक है, अदरवाइज मूव ऑन। एक बार आंखों के सामने से 100 क्वेश्चन जाने चाहिए, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए एग्जाम में कि 10, 12, 15 क्वेश्चन आप देख ही नहीं पाए, वो तो फ्री के नंबर थे मेरे दोस्त। 63, which of the following combination of nutrients and its sources is not correct? Not correct पूछा है, यानी गलत वाली बात बतानी है आपको। तो क्या है? कार्बोहाइड्रेट में शुगर होती है, ठीक बात है। फैट्स में बटर होता है, अच्छी बात है। प्रोटीन में पल्सेस होता है, प्रोटीन में पल्सेस, प्रोटीन में राइस, इन दोनों में दिक्कत है। सी या डी में से आंसर बताओ, सी या डी में से आंसर बताओ। प्रोटीन में पल्सेस होता है, ठीक है, बट राइस में मेरे दोस्त होता है कार्बोहाइड्रेट। क्या होता है? कार्ब होता है, कार्बोहाइड्रेट्स होता है, ठीक है। राइस में क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन दालों में होता है। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर वो हो जाएगा, मतलब आंसर हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, ठीक है। नॉट करेक्ट पूछा था, समझ गए? अरे यस सर नो सर कुछ तो बोल दो। हाँ पढ़ते हैं आज थोड़ा, क्योंकि एक पेपर कम से कम 3 दिन में तो 100 क्वेश्चन हो जाने चाहिए यार, कमाल कर रहे हो, जल्दी करो फटाफट, अगला करो। 64, Which of the following article under the directive principle of state policy of the Indian Constitution is not is not directly related to children? 41, 48, 47 या 42? जी बताएं क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। 64 का आंसर बताएं।
और मेरे ख्याल से आपको ये सारे ही जानने जरूरी हैं, तो एक बार आप कॉपी पेन लेके लिख लीजिए, मैं आपको ये बता देता हूँ। फोर्टी, इसमें फोर्टी वन क्या कहना चाहता है, फोर्टी एट क्या कहना चाहता है, फोर्टी सेकेंड, एक बार सारे लिख लीजिए। लिखिए जरा एक बार, दो लाइन लिख लो, मेरी शक्ल क्या देख रहे हो, लिखो। फोर्टी वन में क्या बताया गया है, लिखो जरा एक बार। फोर्टी वन किससे रिलेटेड है, लिख लीजिए एक बार। बेरोजगारी, बेरोजगारी अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी, बुढ़ापा, बीमारी और विकलांगता के मामले में कार्य करने, शिक्षा पाने और सार्वजनिक सहायता पाने का अधिकार सुरक्षित करने से संबंधित है ये। बेरोजगारी, बुढ़ापा, बीमारी और विकलांगता के मामले में कार्य करने, शिक्षा पाने और सार्वजनिक सहायता पाने का अधिकार सुरक्षित करने से संबंधित है ये वाला इकतालीस। फोर्टी सेकेंड क्या बोलता है, राज्य काम की न्याय संगत, राज्य काम की न्याय संगत और मानवीय परिस्थितियों को और मानवीय परिस्थितियों को सुनिश्चित करने एवं मातृत्व राहत के लिए प्रावधान करना किस संदर्भ में है ये। दोबारा से रिपीट करता हूं, राज्य काम की न्यायसंगत और मानवीय परिस्थितियों को सुनिश्चित करने एवं मातृत्व, पढ़ ले बेटा, मातृत्व राहत के लिए प्रावधान करना। सैंतालीस, सैंतालीस लोगों के पोषण स्तर, लोगों के फोर्टी सेकंड हो गया था, अब मैं सैंतालीस बता रहा हूं। सैंतालीस लोगों के पोषण स्तर और जीवन स्तर को, लोगों के पोषण स्तर और जीवन स्तर को ऊपर उठाना, रेज द स्टैंडर्ड, ऊपर उठाना और सार्वजनिक स्वास्थ्य में, सार्वजनिक स्वास्थ्य में सुधार करना, प्लस इसी के अंदर है नशीले पदार्थों पर रोक लगाना। किसमें? सैंतालीस के अंदर ही है, प्लस एक सब क्लॉज है नशीले पदार्थों पर रोक लगाना, इसी के अंदर है। और अड़तालीस में क्या लिखा हुआ है वो भी लिख लो एक बार। अड़तालीस में क्या लिखा है, गाय, अड़तालीस में क्या है, गाय, काउज, गाय, बछड़े और अन्य दुधारू पशु जो दूध देते हैं, गाय, बछड़े, या अन्य दुधारू पशुओं के वध पर रोक लगाने और मवेशियों को पालने एवं उनकी नस्लों में सुधार से संबंधित है ये। कौन सा वाला? 48 जो आर्टिकल है। अब इसका आंसर आप बता सकते हैं, 64 का आंसर क्या होगा? सिंपल है, समझ गए? 48 इसका आंसर होगा। 48 क्या बोला था मैंने इसमें? राज्य काम की न्याय संगत और मानवीय परिस्थितियों को सुनिश्चित एवं मातृत्व राहत के लिए प्रावधान करना। ठीक है, चलें आगे। 65 Which of the following statement is correct regarding psychological implications of the puberty on adolescence? मैंने ये देखा है कि DSSSB में एडोलेसेंस पे बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, प्यूबर्टी पे बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, है ना। एडोलेसेंस वाला चैप्टर को हम बहुत अच्छे से समझेंगे, तो इसमें खूब सारे नोट्स बनाएंगे हम। इस पे बहुत ज्यादा पूछता है DSSB एडोलेसेंस के बाद, किशोर अवस्था के बारे में, तो इस पर जितना भी दुनिया जहान का मटेरियल है सारा पढ़ेंगे हम। बताइए क्या हो गया 65 का आंसर? अरे वेरी गुड, सी ऑप्शन सही है इसका, दोनों ही बातें सही है। The physical development characteristic are found to affect social development, बिल्कुल सही बात है, मैंने बताया था कोई भी किसी भी प्रकार का डेवलपमेंट हो वो एक दूसरे को प्रभावित करता ही करता है। The motivation to stay slim and look attractive seems to be the major concern of the adolescence. Girls, और गर्ल्स का क्यों, बॉयज का भी रहता है भाई मैं कैसा दिख रहा हूँ, मेरी बॉडी अच्छी दिख रही है कि नहीं, मेरे बाल अच्छे हैं कि नहीं है, तो किशोर अवस्था में ये थोड़ा सा रहता है। शीशे देखने की इतनी चाहत होती है कि गाड़ी के साइड से भी निकलेंगे तो उसकी भी विंडो में देख लेंगे, मैं सही दिख रही हूँ, मैं सही दिख रहा हूँ। होता है जनरली, इसमें शर्माने वाली क्या बात है। हम्म, हंस रहे हो। हर कोई चाहता है अपने आप से प्यार करता है, मतलब इंसान अट्रैक्टिव लगना चाहता है, तो किशोरों की अलग ही दुनिया होती है। कुछ लोग हमेशा ही इसी फॉर्म में रहते हैं। चलो मुबारक हो उनको भी। Who among the following promoted school gardens? अब आप लोग यहाँ देख रहे हो कि सर यहाँ पे फ्रोबेल तो है ही नहीं। अरे सर ये तो धोखा हो गया <laughs> क्योंकि किंडर गार्डन आपके आपके दिमाग में फ्रोबेल आता है, वो यहाँ पे है ही नहीं। निम्नलिखित में से किसने स्कूल उद्यानों को बढ़ावा दिया, मॉन्टेसरी, डीवी या रूसो? बताइए। फ्रोबेल आंसर में नहीं है सर, ये तो मोई मोई हो गया। हम्म, कोई बात नहीं। Who among the following promoted school gardens, Montessori, John Dewey या रूसो? 66 ए ऑप्शन सही है, वेरी गुड। तीनों ने बात की इस बारे में, इस बारे में तीनों ने बात की, ए ऑप्शन आपका सही है। 67 Which of the following statement regarding Kohlberg's theory of moral reasoning is correct? पढ़िए, 20 सेकंड का टाइम है, क्वेश्चन पढ़िए, जवाब दीजिए।
कोहलबर्ग के नैतिक तर्क के सिद्धांत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? 67 का आंसर बताइए। Net, the moral reasoner conserves morality as the matter of acting in accordance with justifiable principles. Okay. His theory was free from gender differences. Uh, uh, नहीं, ये इनका क्रिटिसिज्म है। कैरोल गिलिगन इनकी स्टूडेंट थी, इन्होंने कहा था कि सर आपने सिर्फ मेल एस्पेक्ट को लिया है, आपने फीमेल एस्पेक्ट को तो लिया ही नहीं, कंसीडर ही नहीं किया। तो ये कैरोल गिलिगन इनकी स्टूडेंट थी जिन्होंने इस बात को बोला था। तो केवल फर्स्ट सही है, ओनली फर्स्ट, बी ऑप्शन सही है। काफी लोगों का जवाब ठीक है आप में से, वेरी गुड। अगला, कुछ लोगों का गलत है, एक बार ध्यान से पढ़ा कीजिए क्वेश्चन 68, क्वेश्चन नंबर 68 please. The adolescence education programme AEP, full form याद रखना भैया, एडोलेसेंस एजुकेशन प्रोग्राम AEP 2005 में आया था, वाज लॉन्च्ड बाय, कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया था बताइए? किशोर अवस्था शिक्षा कार्यक्रम द्वारा शुरू किया गया था, मानव संसाधन विकास मंत्रालय या बाल अधिकारों के संरक्षण के संबंधित, बताइए क्वेश्चन आंसर बताइए फटाफट, थोड़ा स्पीड हाथ से चलाओ, जल्दी जल्दी कीजिए please, fast, increase your speed now. अब रीडिंग स्पीड इतनी तेज होनी चाहिए आपकी, क्वेश्चन पढ़ो और उत्तर आता है तो ठीक है, नहीं आता तो फिर तो कोई बात ही नहीं, फिर तो मैं बताऊंगा ही। 68, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ए ऑप्शन सही है इसका, शाबाश। 69, the vanishing adolescent is the work of, vanishing adolescent is the work of किसका है? Kurt Lewin, Elsa Davis, Bandura, Edgar Freudenberg. Factual question है, वैनिशिंग एडोलेसेंस। चलो आपको होमवर्क देता हूँ, इसके बारे में थोड़ा पढ़ के आना, इस टर्म के बारे में हल्का सा पढ़ के आना और मुझे बताना कि सर आपने बोला था मैं पढ़ के आई हूँ, तो मुझे अच्छा लगेगा कि आप लोग सीरियसली लेते हो किसी होमवर्क को। Answer is A, A option है। 70, rhythm, design, movement and expression are the essential element of which art form? लय, डिजाइन, गति और अभिव्यक्ति किस कला के आवश्यक तत्व हैं? आर्किटेक्चर, पेंटिंग, म्यूजिक या डांस? रिदम की बात हो रही है, मूवमेंट की बात हो रही है, एक्सप्रेशंस की बात हो रही है, तो क्या होगा? नृत्य ही होगा आपका। हम्म, डांस, आप सभी लोगों को बहुत अच्छा डांस आता होगा। 71, क्या बोल रहे हो सर, हमको तो नहीं आता। क्या बोल रहे हो सर, मैं तो करके दिखाऊंगी। <laughs> ठीक है। 71, how playing helps in cognitive development of a child. खेलने से बच्चे का संज्ञानात्मक विकास को कैसे मदद मिलती है? 71 जी बताएं।
खेलना कई चीजों, कई चीजें सीखने का अवसर प्रदान करता है, सही बात है। खेल स्मृति को विकसित करने और विकल्पों का विश्लेषण करने, तर्क करने और सोचने की क्षमता को, दोनों ही बात सही है। खेलना बच्चों के लिए नहीं, हमारे लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी एक ना एक हॉबी जरूर होनी चाहिए, आपको कोई ना कोई खेल पसंद आना चाहिए। जैसे सबसे जो खेल करीब है मेरे दिल के, दैट इज कॉल्ड फुटबॉल। आप मुझे कभी भी खिला लो, मैं कभी भी खेल सकता हूँ उसको, बहुत अच्छा लगता है मुझे फुटबॉल खेलना। बैट बॉल इसलिए नहीं पसंद है क्योंकि बैट बॉल में, क्रिकेट इसलिए नहीं पसंद है क्योंकि क्रिकेट में एक बॉलिंग करता है, एक बैटिंग करता है और बाकी के तेईस खड़े रहते हैं, है ना। हालांकि आती है नंबर नंबर से बारी, बट फुटबॉल मुझे इसलिए पसंद है, हर एक इंसान एक्टिव रहता है। उस एक बॉल के पीछे जब सब लोग भागते हैं ना तो वो सही है। और उसमें बेसिक जो चीज़ है जैसे रनिंग, बहुत तगड़ा स्टेमिना चाहिए उसके लिए आपको। तो I am a player of football, so I like football, not cricket. I am a fan of, you can say, Messi, Lionel Messi. Not a fan but I like his skills, the way he dribbles. और उस सबसे अच्छा मुझे जो प्लेयर लगता है उसमें लगता है, अब तो नहीं खेलते हैं वो, रोनाल्डिनो, क्रिस्टियानो रोनाल्डो नहीं, रोनाल्डिनो जो ब्राजील से थे, नेमार के सीनियर थे वो, है ना। मेसी के साथ भी वो खेले जब उन्होंने डिबेट कराया था मेसी का। मुझे रोनाल्डिनो बहुत पसंद है, उनकी स्किल्स। जी सेवेंटी सेकेंड, चलो सर कभी तो आपने बताया कि आपको क्या पसंद है, हैं? <laughs> सेवेंटी टू, अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस में वर्धा में आयोजित अखिल भारतीय राष्ट्रीय शिक्षा सम्मेलन में शिक्षा की योजना किसने रखी थी? महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, गोपाल कृष्ण गोखले या जवाहरलाल नेहरू? बताइए सेवेंटी टू का आंसर। इसी में बात की गई थी आपकी नई तालीम, इससे आपको आंसर पता चल जाएगा। इसी में बात की गई थी आपकी बुनियादी शिक्षा, बुनियादी शिक्षा, ठीक है। इसी में बात की गई थी ट्रिपल एच, वो क्या होता है? अरे वो ट्रिपल एच नहीं, डब्ल्यू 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 ई वाला, heart hand and what is that, come on, triple H क्या है? हार्ट हैंड एंड हेड। तो ट्रिपल एच की बात किसने की थी? महात्मा गांधी के द्वारा। शाबाश, वेरी गुड। सेवेंटी थ्री, बहुत बढ़िया, शाबाश, जल्दी कीजिए फटाफट, स्पीड अप। पर्यावरण अध्ययन, आ जाओ ईवीएस पे आ जाओ। पर्यावरण अध्ययन में सहकारी अधिगम के सिद्धांत क्या है? In environmental studies what are the principles of cooperative learning? Positive interdependence, equal status interactions या इंडिविजुअल अकाउंटेबिलिटी। सकारात्मक रूप से एक दूसरे पर निर्भरता या समान स्तर पर सहक्रियाएं या व्यक्तिगत जिम्मेदारी। सेवेंटी थ्री का क्या आंसर है?
इन्वायरमेंटल स्टडी पढ़ा रहे हैं, तो आपकी कोऑपरेटिव लर्निंग में ये तीनों चीजें आती हैं, तो डी ऑप्शन आपका सही है। क्वेश्चन नंबर 74 पढ़े और आंसर दें, मैं सिर्फ एक्सप्लेनेशन दूंगा आपको। देखो फिर से क्वेश्चन आ गया पॉवर्टी वाला, है ना। DSSSB को बहुत प्रिय है भैया किशोर अवस्था के क्वेश्चंस, ये टॉपिक उसका फेवरेट है, तो इसको स्टार मार्क डाल के लिख लो, बहुत सारी चीजें पढ़नी है आपको इसमें। यौवन के दौरान वृद्धि में डैश शामिल होता है। The growth spurt during puberty involves rapid increase in height and weight, changes in the internal organ and size, only one, only second, neither one और टू, बोथ वन एंड सेकंड। 74 का बताएं जी। ऑब्वियसली बिल्कुल सही जवाब है, सबका जवाब ठीक है। इन क्वेश्चन में बड़ा इंटरेस्ट लेते हैं आप लोग, है ना। <laughs> ठीक है, चलो कहीं तो इंटरेस्ट लेते हैं आप लोग, क्वेश्चन का आंसर सही होना चाहिए बस। पढ़ेंगे इसकी और, और भी बहुत सारी चीजें हैं। इसको गोल्डन एज किसने कहा था, और स्टैनली हॉल ने क्या था, तनाव और तूफान की अवस्था बोला गया था इसको, है ना। डे ड्रीमर होते हैं ये लोग। बहुत सारी बातें पढ़ेंगे जब इस चैप्टर पे आएंगे तो हम लोग बातें करेंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एडोलेसेंस में बातें करेंगे। अगला 75, yoga can mean different things to different people, which of the following statements satisfies this given statement? योग का अर्थ विभिन्न व्यक्तियों के लिए विभिन्न हो सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन दिए गए कथन को संतुष्ट करता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, और मुझसे रिलेटेड भी है क्योंकि मैं थोड़ा सा योग, प्राणायाम, धारणा, ध्यान, समाधि वाला इंसान हूँ, तो ऑब्वियसली मेरे लिए तो ये क्वेश्चन अच्छा ही होगा। <laughs> It is a way to keep the body free from elements and disorders. अच्छी बात है, ये तो एक छोटी लालच की बात हो गई कि बस मैं योग इसलिए करता हूँ या करती हूँ ताकि मेरी बॉडी बीमार ना पड़े। योग इससे बहुत आगे जाके भी बहुत कुछ है। ये आपको दिमाग को इतना बारीक, इतना फाइन बना सकता है कि आप सामने वाले को देख कर बता सकते हैं कि इसके मन में क्या चल रहा है। आप सामने वाले इंसान की आंखों में देख के पढ़ सकते हैं कि व्हाट ही और शी इज थिंकिंग. जब आप योग करते हैं तो अपनी शक्ति, आपकी इफिशियंसी 10 टाइम्स बढ़ जाती है। वरना मेरे जैसा इंसान स्कूल, कॉलेज सब कुछ एक साथ पढ़ा सके। आजकल मैं जितनी भी मेहनत कर पा रहा हूँ, that is because of this yoga and pranayama. तो मैं आपको ही बोलता हूँ कि दिन में 5 मिनट, 10 मिनट, 2 मिनट, 1 मिनट आपको मिले सुबह सुबह आपको, और सुबह सुबह नहीं, किसी भी टाइम आपका फास्टिंग होनी चाहिए, 8 आवर्स पहले आपने खाना खाया हो, कभी भी आप कर सकते हैं। स्टार्टिंग कीजिए आप कपालभाति, भस्त्रिका और अनुलोम विलोम से। You will feel a drastic change in your style, every in your routine. 75 का आंसर क्या है? Was that 75?
तो कम ऑन, वेरी गुड, दोनों ही बातें सही है ये। It involves the practice of relaxation through the meditation, दोनों ही बातें सही है, दोनों तीनों बातें सही है। Peaceful life, very good, D option सही है। कौन सी कला मुख्य रूप से विविध सामुदायिक समूहों के पारंपरिक कला रूपों को दर्शाती है? 76 का बताएं जी। Which art mainly reflects traditional forms of diverse community group? Calligraphic art, conceptual art, abstract art या रीजनल आर्ट? कौन सी कला मुख्य रूप से विविध सामुदायिक, तो जब विविधता की बात आती है तो क्षेत्रीय, तो डी ऑप्शन सही होगा, क्षेत्रीय, क्योंकि डाइवर्स कम्युनिटी आप किसी भी तरफ चले जाओ तो वो चीजें फिर आपकी क्षेत्रीय हो जाती हैं। कौन सी कला मुख्य रूप से विविध सामुदायिक समूह के पारंपरिक, हाँ ठीक है, क्षेत्रीय कला, वेरी गुड। 77 का आंसर बताएं, पढ़ो पढ़ो फटाफट से पढ़ो, जल्दी बताओ। सामाजिक विज्ञान के औपनिवेशिक परिप्रेक्ष्य के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? In the context of colonial perspective of social science, which of the following statement is correct? बताइए। 77. Colonial period contributed a lot to the development of social science curriculum in India. Okay. It was British who first wrote the history of India. Uh, नहीं, आई थिंक, हाँ नहीं, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। अब बोर्ड ने इसका आंसर ए माना है, बट मैं अपना बताऊंगा तो मेरी बात से तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि मैं तो कोई भी साक्ष्य होता है, मैं अपने जो पौराणिक ग्रंथ वगैरह है उनमें सब कुछ लिखा लिखा गया है। बट भारतीय संस्कृति की थोड़ा सा ये है कि इंडियन एजुकेशन सिस्टम में हमेशा जो नाम आता है वो इन्हीं लोगों का आता है, वरना ये सब चीज़ें हाँ हमारे बहुत पहले ही की जा चुकी है। मैं आपको एक वाक्य शेयर करता हूँ। I was travelling in metro, आज से चार, आज से पाँच सात साल पहले की बात है, पाँच छः साल पहले की बात है ये। I was travelling in metro and शाम, रात का समय था, शाम के भी रात के दस बज रहे थे। तो एक फॉरेनर लेडी मेरे साथ ट्रेवल कर रही थी, सामने वाली सीट पे बैठी थी। मेट्रो में बहुत ही कम लोग थे, दस बजे तो खाली खाली से रहता है। She was checking the metro like जैसे जैसे बड़े बुजुर्ग लोग बड़े ध्यान से नहीं देखते किसी चीज को, बड़ा झुक झुक के ऐसे ऐसे करके, मतलब वो मेट्रो को ऐसे देख रही थी। मैं उनको ऑब्जर्व करता मैं, what is she doing, what is she doing. तो वो मैं समझ गया था वो फॉरेनर है, मतलब देख रही है देख रही है। सो मेरी आदत है कि मैं बात करना चाहता हूँ किसी से, कोई ऐसा मतलब इंसान मिलता है तो। So I asked, so I started the conversation, I said so how's that, how's it. मैंने बोला कि कैसा है लगा आपको, इंग्लैंड से ही होंगी शायद, वो इंग्लैंड से ही थी शायद, नहीं पक्का वो वहीं से थी। तो I said how how's this ma'am, She said well well मतलब very good very good. So हमारी थोड़ी कन्वर्सेशन हुई, हमारी बातचीतें हुई। तो शी सेड कि आई सेड, मैंने थोड़ा सा मतलब उनके बारे में जानना चाहा, उनके विचार कैसे हैं। तो ही सेड, शी सेड कि मैंने अपने आप को हल्का सा नीचे रखा अपने इंडिया को कि बोलने के नहीं विचार कैसे हैं। हमने कहा हम तो still we are developing country and we are trying to do best for our citizens, so and so, ऐसे मैंने बोला। She laughed and what she said, gentleman what do you do? I said, मैंने बोला कि uh, मैंने बताया, अपना परिचय दिया। I said I am a teacher and I teach psychology. She said I am a professor of social science in England. और उसके बाद जो उन्होंने बात बोली ना, मेरे चक्षु खुल गए दिमाग के। शी सेड कि उसका हिंदी वर्जन बताता हूँ आपको, फील आएगी। उन्होंने कहा था कि आप लोग विकासशील नहीं है, आप लोग तब से विकसित है जब हम लोग मुंह पर कालिख पोत कर घूमते थे। समझ में आई आपको ये बात? वेरी गुड कन्वर्सेशन, बहुत देर तक बात हुई उनसे। खैर अभी इतनी सारी बातें बताने का समय नहीं है। 78 का आंसर पे बात करते हैं। Which of the following statement is correct in the context of Bharat Mata painting, है ना। स्कूल में सभी लोग आप भारत माता, आप में से कोई कोई बना होगा जो खूबसूरत होंगे, जिसके बाल लंबे होंगे, तो मैडम ने बोला होगा आप भारत माता की वो बनोगे, है ना, उनका रोल एक्ट करेंगे, रोल अदा करेंगे आप। तो क्या होता है जी, इसे रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा चित्रित किया गया था या इसे 1905 में बंगाल विभाजन के खिलाफ प्रतिक्रिया के रूप में चित्रित किया गया था? 78 का आंसर, कम ऑन 78, फटाफट से, थोड़ा सा फैक्चुअल है। It was painted by Rabindranath Tagore, no, it was painted by Abanindranath Tagore, Abanindranath Tagore थे, ठीक है। तो पहला आपका गलत हो गया। Second, it was painted in 1905 as a response against the Bengal partition, 78। तो आपका सिर्फ यही वाली बात सही है, डी ऑप्शन आपका सही है। कान पकड़ लो जिन्होंने बोथ वन एंड टू लिखा है, हाँ भाग के लगाते हो बोथ वन एंड टू, थोड़ा संभल के। 79, विद्यालयों में बैठने की व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? बताइए जी, किन बातों का ध्यान रखेंगे आप?
जी 79, ओ कम ऑन, बी ऑप्शन सही है इसका, सारी बातें सही हैं, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। आज का आपका आपका आखिरी सवाल, Which of the following is a stage of organizing an environmental studies activity, evaluating the performance, planning, not reflecting on the process, conducting the activity? इनमें से कौन सा पर्यावरण अध्ययन गतिविधि के आयोजन का एक चरण है? प्रदर्शन का मूल्यांकन, योजना, प्रक्रिया पर विचार नहीं करना या गतिविधि का संचालन। क्या है जी 80 का आंसर? बहुत सिंपल है, आप वैसे ही बता देंगे आप। क्या आंसर है जी इसका? 80 का आंसर। इवेल्युएटिंग द परफॉर्मेंस बिल्कुल ठीक है, प्लानिंग जी बिल्कुल ठीक है, नॉट रिफ्लेक्टिंग द प्रोसेस जी नहीं, गलत है ये, कंडक्टिंग द एक्टिविटी बिल्कुल सही है। तो पहला, दूसरा और चौथा सी ऑप्शन आपका सही है। ठीक है सरकार, तो ये थे आपके अगले 20 क्वेश्चन। अब बाकी जो क्वेश्चन रह गए वो हम अगली क्लास में करेंगे। आई होप कि आज की क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी, आपको एक्सप्लेनेशन समझ में आई होगी, आपने एंजॉय किया होगा क्लास को। ठीक है, तो कल फिर से मुलाकात होगी आपकी, और आपका संडे का दिन में आई होप कि मैंने शाम का समय आपका थोड़ा सा लिया है तो ख़राब नहीं हुआ होगा। क्यों ख़राब होगा, पढ़ना चाहिए आपको, ज़्यादा फॉर्मेलिटी नहीं करता हूँ, पढ़ना चाहिए आपको भाई। पेपर करीब आ रहा है, 2 महीने दो ना अपने आप को, क्या करना है। घर वालों ने एक ही तो काम दे रखा है पढ़ने का, वो भी नहीं करेंगे हम, कितना ख़राब लगेगा ना। तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो, पढ़ो, चीज़ों को रिवाइज करो, इन सब चीज़ों को। अगली क्लास में मेरी आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।